SK11EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको यहां पर वीवो प्रो कबड्डी का आज का फर्स्ट मैच और टूर्नामेंट का जो आपको सातवां मैच खेला जाता दिखेगा यहाँ पर यू मुंबा वर्सेस दबंग दिल्ली के बीच में। इसके बारे में गाइस मैं यहाँ पर बात करूँगा, एकदम अच्छे से डिटेल में आपको सारा कुछ जानने को मिलेगा, ठीक है। दोनों टीम के हर एक प्लेयर के हम लास्ट मैच के स्टैट्स देखेंगे। आपको पता है दोनों टीम्स एक एक मैच खेल चुकी है, तो उस मैच का हम स्टैट्स देखेंगे। और जो मैं आपको गाइस यहाँ पर प्लेयर वाइज एनालिस करके दूंगा, जो आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो गाइस आपको कहीं और नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो बस आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। स्पेशल फोकस हमारा रहेगा ग्रैंड लीग्स पर, क्योंकि गाइस अभी तक यहाँ पर जो कबड्डी के मैचेस रहे हैं उसमें जो मेन प्लेयर्स रहे वो उतना अच्छा नहीं कर पाए, ठीक है। पहले दो दिन मेरे लिए बहुत ख़राब गए मैचेस, ठीक है। मेरा बिल्कुल भी लक नहीं चला, ठीक है। मैं रिजल्ट दिखाने से गाइज नहीं डरता हूँ, ठीक है। ये आप मेरा रिजल्ट देख सकते हैं, मेरा लॉस ही लॉस हुआ। एक बस कल का जो मैच था फोर्थ मैच, उसमें थोड़ी मैंने ग्रैंड लीग ही खेली थी, आप देखेंगे अठारह टीम से, तो उसमें मेरी रैंक ठीक ठाक सी थी। लेकिन गाइज़ मेरा कबड्डी अच्छा नहीं गया है। ये आप दिल्ली और पुनेरी का देख सकते हैं, मैंने बहुत सारे कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं हारा, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर जो मेन प्लेयर्स हैं अभी उतना अच्छा नहीं कर पा रहे, लेकिन गाइस कोई बात नहीं, अभी डिसअपॉइंट होने की बात नहीं है। कबड्डी बहुत लंबा टूर्नामेंट है, हम हमेशा पॉजिटिव रहेंगे, ठीक है, हमारे साथ हमेशा अच्छा होगा, ठीक है गाइस। तो अभी के लिए गाइस मैं आपको कहूँगा मेरा उतना ज़्यादा लक काम नहीं कर रहा है, तो आप मेरी टीम कॉपी पेस्ट करने के बजाय जो मैं आपको गाइस यहाँ पर वीडियो में एनालिस करके दूंगा उस पर आप फोकस करिएगा, ठीक है। और स्पेशल फोकस आपका ग्रैंड लीग्स पर होना चाहिए, क्योंकि प्रो कब यहाँ पर कबड्डी में ग्रैंड लीग जीतना काफ़ी ईजी रहता है। और अगर आप वीडियो पूरा देखेंगे तो मैं आपको बहुत कमाल कमाल की ग्रैंड लीग के टिप्स देने वाला हूँ, तो गाइज़ आपके लिए ग्रैंड लीग जीतना और ईजी होगा, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। आपके लिए फिफ्टी के का Free Giveaway भी है एक कमाल के एप्लीकेशन में, तो उसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए गाइस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले गाइस अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो यहाँ पर ज्वाइन करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे टेलीग्राम चैनल है गाइस, यहीं पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिलती है, ठीक है। अगर मैं वीडियो नहीं भी बना पाता हूँ किसी भी मैच की, तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम मैचेस की टीम्स प्रोवाइड की जाती है एकदम फ्री में। तो गाइस आप यहाँ पर सबसे पहले ज्वाइन कर लीजिए, इस मैच की भी फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलने वाली है। अब चलिए मैच के बारे में गाइज हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम यू मुंबा का पहले मैच का स्टैट्स देखेंगे। ये गाइज यू मुंबा का पहले मैच का स्टार्टिंग सेवन था, ठीक है। इन प्लेयर्स ने स्टार्ट किया था। अगर आप देखेंगे तो यू मुंबा के जो सबसे मेन रेडर रहे थे वो रहे थे अभिषेक सिंह, जिन्होंने 19 पॉइंट लिए गाइज, बहुत तगड़ा खेले थे अभिषेक सिंह, ठीक है। तो इस मैच में भी यू मुंबा के सबसे इंपॉर्टेंट मेन रेडर का काम अभिषेक सिंह ही करने वाले हैं। उसके अलावा इनके जो मेन डिफेंडर हैं वो है इनके कैप्टन फजल अत्राचली, जो कि पहले मैच में नहीं चले, लेकिन गाइस सुल्तान के नाम से जाने जाते हैं, बहुत तगड़े डिफेंडर हैं, ठीक है।
तो इनका ध्यान रखिएगा। भले ही पहले मैच में अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन प्लेयर में कोई कमी नहीं है, बहुत आपको अच्छा परफॉर्म करके दे सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आशीष ने तीन पॉइंट लिए जो कि कवर पर खेले थे, नॉर्मली ये कॉर्नर पर खेला करते थे, लेकिन फर्स्ट मैच में इनको यू मुंबा ने कवर पर खिलाया। उनके साथ में हरिंदर कुमार भी कवर पर खेले थे, दोनों काफ़ी अच्छा खेले। हरिंदर कुमार से भी मुझे इतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं था, लेकिन गाइज उन्होंने भी चार टैकल पॉइंट्स लिए, ठीक है। उसके अलावा भी Ajit as a second raider खेले थे, जिन्होंने छः पॉइंट्स लिए। अच्छे रेडर ये भी हैं, लास्ट ईयर इनका परफॉर्मेंस अच्छा था गाइस तमिल के लिए, ठीक है। मोशन मकसूदनू एक ऑलराउंडर है, उतना अच्छा नहीं कर पाए, मात्र दो पॉइंट ही मिला। रिंकू एक नए डिफेंडर हैं, ठीक है, जो कि लेफ्ट कॉर्नर में खेले थे, फजल राइट कॉर्नर पर थे और रिंकू थे लेफ्ट कॉर्नर पर। दो पॉइंट इनको भी मिले। मुझे डिफेंडर ठीक लगेगा इस, ठीक है, अभी यंग है, देखना होगा आगे क्या करते हैं, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग सेवन था यू मुंबा का पहले मैच में। मेरे हिसाब से गाइस कोई चेंज नहीं होने वाला है, सेम स्टार्टिंग सेवन ही आपको खेलती दिखनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर छः प्लेयर तो पक्का खेलेंगे, अभिषेक सिंह, आशीष सांगवान, हरिंदर कुमार, यहाँ पर रिंकू एंड फजल, यहाँ पर और भी अजित कुमार। यहाँ पर मकसूदनू का हो सकता है मे बी, ठीक है, यहाँ पर वो बाहर भी हो जाए उनकी जगह पर गाइस ये कुछ प्लेयर्स थे जो कि एज ए सब्स्टिट्यूट में थे, जिसमें इनके एक मेन डिफेंडर अमित सिरोन थे। तो अमित सिरोन से स्टार्ट नहीं कराया गया पहले मैच में। अगर टीम चाहे तो इनके पास एक्सपीरियंस है तो वो यहाँ पर रिंकू की जगह पर खिला सकती है, लेकिन मुझे नहीं लगता टीम ऐसा करेगी। और अगर मोहसिन मकसूदनी को जगह पर किसी को खिलाना होगा तो टीम के पास नवनीत है, ठीक है, और भरत है रेडर के रूप में, ठीक है। तो ये दोनों हो सकता है तो एज ए थर्ड रेडर खेल जाएंगे। लेकिन मैं ज़्यादा आपको नहीं कहूँगा, मैं ज़्यादा कहूँगा कि आप यहाँ पर अभिषेक सिंह, ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर फजल अत्राचली, वी अजीत कुमार और हरिंदर कुमार, इन चार प्लेयर पर फोकस करिएगा। और रिंकू भी ठीक रहेंगे आपके लिए क्रेडिट मेंटेनर पे, ठीक है। अब गाइस हम दूसरी टीम पर चलते हैं, दबंग दिल्ली का पहला मैच का हम स्टैट्स देखते हैं। सबसे पहले गाइस एक बात मैं आपको बता दूं, दोनों टीम अपना पहला मैच जीती है अच्छे मार्जिन से, तो दोनों टीम स्ट्रांग है। तो ये दबंग दिल्ली का पहले मैच के स्टार्टिंग सेवन था और ये स्टैट्स भी है आपके सामने। Naveen Kumar as a main raider खेले, बहुत तगड़ा खेले, सोलह पॉइंट उनको मिला। जीवा कुमार, ठीक है, इनको एक एक पॉइंट मिला, ठीक है। मंजीत चिल्लर को एक पॉइंट मिला, ये दोनों एज ए कवर खेले थे, ठीक है। विजय काफ़ी अच्छा खेले, ऑलराउंडर का काम इन्होंने किया, नौ पॉइंट उनको मिला। ज़्यादा पॉइंट्स का ये रेडिंग से लेकर आए। अजय ठाकुर बीस मिनट के बाद सब्सिट्यूट हो गए, ना एक भी रेड किया ना कुछ भी, तो मैं इग्नोर करने को ही कहूँगा आपको। सं, संदीप नरवाल तीन पॉइंट इनको मिले, तीन टैकल पॉइंट्स इनको मिला। वैसे तो ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन है, लेकिन डिफेंडिंग ही करते हैं, तो ये बात का ध्यान रखिए। और जोगिंदर नरवाल जो कि कैप्टन है उनको दो पॉइंट मिला। यहाँ पर लेफ्ट कॉर्नर पर जोगिंदर नरवाल खेलते हैं और राइट कॉर्नर पर रहते हैं संदीप नरवाल, और मंजीत चिल्लर और जीवा कुमार इनके यहाँ पर कवर है, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिए। यहाँ से जो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, नवीन कुमार आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे, उसके अलावा विजय आपके लिए अच्छे रह सकते हैं।
संदीप नरवाल अच्छे हैं, जोगिंदर नरवाल अच्छे हैं, ये सब कुछ अच्छे प्लेयर है दबंग दिल्ली का, आप इनका गाइस ध्यान रखिएगा। ये कुछ सब्स्टिट्यूट में प्लेयर थे, मुझे नहीं लगता कोई खेलने वाला, अगर कोई खेलता है तो यहाँ पर अजय ठाकुर की जगह पर एज ए थर्ड रेडर यहाँ पर नीरज नरवाल और आशु मलिक में से कोई एक स्टार्ट कर सकता है गाइस, क्योंकि गाइस अजय ठाकुर फिट नहीं थे इसलिए शायद उन्होंने रेडिंग नहीं की थी, तो हो सकता है उनकी जगह पर यहाँ पर आशु मलिक या फिर Neeraj Narwal as a third raider start करें, ठीक है। कोई भी स्टार्ट करे, आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है गाइस, ठीक है। तो ये गाइस हमने देख लिया पहले मैच का दोनों टीम का स्टार्टिंग सेवन, सब्स्टिट्यूट का प्लेयर्स स्टैट, सारा कुछ मैंने देख लिया, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। अब चलिए हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस करते हैं। टीम डिस्कस करने से पहले मैं आपको गिव अवे के बारे में बता देता हूँ। गाइज आपके लिए जो गिव अवे है वो 50 के का Free Giveaway है यहाँ पर Vision 11 एप्लीकेशन में, ये आपके सामने है। इसी मैच में आपके लिए Free Giveaway है, कोई भी पैसा आपका नहीं लगेगा और आपके पास पचास हज़ार का Free Giveaway है, ठीक है। और फर्स्ट रैंक को फाइव थाउजेंड मिलेगा, तो बहुत कमाल का मौका है आपके पास फ्री में जीतने का। अगर आपने अभी तक यहाँ पर Vision 11 एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पर Vision 11 एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके डाउनलोड करके साइनअप कर सकते हैं। आप गाइज जैसे हमारे कोड के साथ साइनअप करेंगे आपको 300 का गाइस Sign Up Bonus भी मिल जाएगा, ठीक है। तो गिव अवे में ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और गाइस इसके अलावा भी एक यहाँ पर गिव अवे मेरी तरफ से आप सभी के लिए चालू है, अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। वो गिव अवे गाइस Vision 11 में भी है और स्पॉट से में ही है, स्पॉट से दोनों एप्लीकेशन में, ठीक है। Vision 11 में अगर आप, आपको नहीं पता तो अभी सबसे बड़ा 50 लाख का मेगा लीडर बोर्ड चालू है प्रो कबड्डी के लिए, जिसके प्राइजेस आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा स्पॉट से में भी 8 लाख का लीडर बोर्ड चालू है, जिसमें कॉम्पिटिशन भी दोनों एप्लीकेशन में काफ़ी कम है, तो आप ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं दोनों एप्लीकेशन को, ठीक है। मैं दोनों एप्लीकेशन में खेल रहा हूँ, मुझे लो कंपटीशन मिल रही है इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। और अब चलिए गाइज मैं आपको गिव अवे के बारे में बता देता हूँ, जो कि हमारे मेंबर के लिए है एक्सक्लूसिव गिव अवे। जैसे गाइज प्रो कबड्डी खत्म होगी, ठीक है, उसके बाद जो लीडर बोर्ड के पॉइंट्स अपडेट हो, अपडेट होंगे दोनों एप्लीकेशन में, तो क्या करना है, जैसे अपडेट होंगे आपको मुझे यहाँ पर पर्सनली टेलीग्राम पर मैसेज करके अपना स्क्रीनशॉट लीडर बोर्ड का रैंक दोनों एप्लीकेशन का मुझे सेंड करना है, ठीक है। मैं सभी का लीडर बोर्ड का रैंक देखूंगा। उसके बाद गाइज जो टॉप थ्री रैंक रहेगा जिसका सबसे अच्छा टॉप थ्री में जो आएगा हमारे चैनल से Vision 11 एप्लीकेशन में और स्पॉट से दोनों एप्लीकेशन में टॉप थ्री थ्री बंदे को यहाँ पर मेरी तरफ से 500 ईच मिलेगा, ठीक है। टोटल 3000 का Free Giveaway है मेरी तरफ से, ठीक है। तो आप लोग जरूर एक भी मैच मिस मत करिएगा दोनों एप्लीकेशन में। अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया और खेलना स्टार्ट नहीं किया तो फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए, अभी भी मौका है। अभी तक मात्र दो दिन ही हुए कबड्डी स्टार्ट हुए कबड्डी स्टार्ट हुए, ठीक है। अभी बहुत लंबा टूर्नामेंट है, अभी भी मौका है, फटाफट से दोनों एप्लीकेशन को डाउनलोड करके साइन अप कर लीजिए हमारे Refer Code के साथ, ठीक है। और कुछ रूल्स का ध्यान रखिए, अगर आपको गिव अवे में यहाँ पर प्राइजेस चाहिए तो उसके लिए तीन रूल्स हैं। पहला रूल है आपको वीडियो को लाइक करना होगा, ठीक है, हर वीडियो को। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करना होगा हमारे यूट्यूब चैनल को, और टेलीग्राम चैनल का मेंबर बनना होगा, ठीक है।
और साथ में दोनों एप्लीकेशन में साइन अप हमारे कोड के साथ करना होगा, ठीक है। तो ये रूल का ध्यान रखिएगा। उसके बाद आप गिव अवे के लिए गाइस एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको गिव अवे के बारे में गाइस बता दिया, बिल्कुल भी गिव अवे मिस मत मिस मत करें। मैंने पहली बार आपके लिए गिव अवे ऑर्गेनाइज किया है, आशा करूँगा आपको पसंद आएगा। अब चलिए गाइस हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले वैसे हम स्मॉल लीग की टीम डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं आपको कहूँगा गाइस आप स्मॉल लीग कम खेलें, ठीक है। क्रेडिट का प्रॉब्लम भी है और मैचेस अभी उतने अच्छे नहीं जा रहे, तो मेरे हिसाब से अगर आप स्मॉल लीग कम खेल के ग्रैंड लीग प्रेफर करेंगे तो मेरे हिसाब से बेटर रहेगा आपके लिए, ठीक है। और टीम कॉपी पेस्ट करने की आप बिल्कुल भी कोशिश ना करें। अभी वैसे ही मेरा लक अच्छा नहीं चल रहा है, वैसे भी मैं हमेशा आपको रिकमेंड, मैं कभी भी आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ कि आप मेरी टीम कॉपी पेस्ट करके ही खेलें। अगर आप खुद से टीम बनाएंगे तो वो मेरे लिए, आपके लिए गाइज काफ़ी बेटर रहेगा, ठीक है। अब चलिए पहले हम रेडर से स्टार्ट करते हैं। तो रेडर्स में गाइज अभिषेक सिंह, ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर अभिषेक सिंह और नवीन कुमार, ये दोनों इंपॉर्टेंट रेडर्स हैं अपने अपनी टीम्स के, ठीक है। दोनों का आपने पहले मैच में परफॉर्मेंस देखा कितना कमाल का था, तो दोनों को गाइज आपको लेकर ही चलना है। स्मॉल लीग में एकदम सेफ ऑप्शन है और मैं बिल्कुल भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप दोनों को ड्रॉप करें, ठीक है। उसके अलावा गाइज अगर मैं बात करूँ तो अजय ठाकुर को इग्नोर करिए, वो मेरे हिसाब से फिट नहीं है अभी। अजीत कुमार, इनका क्रेडिट हाई है, रेडर अच्छे हैं, एज अ सेकेंड रेडर खेलेंगे यू मुंबा के, फर्स्ट रेडर अभिषेक सिंह ही हैं, तो मैं अजीत कुमार को कहूँगा आप ग्रैंड लीग में ही ट्राई करिए। लास्ट ईयर ठीक खेले थे, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। उसके अलावा गाइस कुछ खास यहाँ पर ऑप्शन है नहीं, तो यहाँ पर दो रेडर ही हमारे लिए अच्छे रहेंगे। अभी हम ऑलराउंडर सेक्शन पर आ जाते हैं गाइस, जहाँ पर मंजीत चिल्लर मुझे बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं और इनका क्रेडिट भी हाई है, तो मैं कहूँगा आप अभी के लिए मत पिक करिए, ठीक है। उसके अलावा गाइस आशीष कुमार हैं जो कि पहले मैच में अच्छा खेले, लेकिन इनको भी मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। वैसे प्लेयर ठीक है, कवर पर खेले थे, इनकंसिस्टेंट है, इसलिए आप ग्रैंड लीग में ही ट्राई करिएगा। यहाँ से मैं संदीप नरवाल, यहाँ पर गाइस सॉरी मैं विजय को ले रहा हूँ जो कि मेरा क्रेडिट भी मेंटेन करेंगे और पहले मैच में काफ़ी अच्छा खेले, रेडिंग इन्होंने अच्छी की। आप यहाँ पर गाइस संदीप नरवाल को भी ले सकते हैं जिन्होंने पहले मैच में बहुत कमाल की डिफेंस की, मैं उनको लेकर गाइस चलूँगा, सेफी में मुझे जाना है, ठीक है। काफ़ी अच्छे तगड़े डिफेंडर हैं, तो मैं इनको भी गाइज यहाँ पर लेकर ही चलूँगा। अब आते हैं हम गाइज डिफेंडर सेक्शन पर, जहाँ पर गाइज फजल, फजल अत्राचली no doubt number one defender हैं, ठीक है। आप इनको डेफिनेटली ले सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक रहे, बहुत अच्छे पिक रहेंगे, ठीक है। तो इनको तो हम लेंगे ही गाइज, भले इनका क्रेडिट हाई है, पहले मैच में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया, लेकिन सबसे मेन डिफेंडर है यू मुंबा के, तो हम इनको लेकर ही चलेंगे। उसके अलावा गाइज जीवा कुमार मैं उतना रिकमेंड नहीं करूँगा, ग्रैंड लीग्स के लिए मे भी कुछ टीम्स में आप ट्राई कर सकते हैं। हरिंदर कुमार बहुत अच्छा खेले पहले मैच में, तो ये आपके लिए बहुत अच्छे डिफरेंशियल रहेंगे, ठीक है। तो इनका आप ध्यान रखिएगा। जोगिंदर नरवा-, नरवाल है, काफ़ी अच्छे डिफेंडर, टीम के कैप्टन भी हैं दबंग दिल्ली के, तो मैं इनको यहाँ पर पिक करूंगा गाइज। लेफ्ट, लेफ्ट कॉर्नर पर खेलेंगे और हमेशा अच्छे पॉइंट्स लेते हैं, तो मैं इनको लूँगा। उसके अलावा गाइज यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारे पास साढ़े तेरह क्रेडिट बचता है, तो हम यहाँ पर हरिंदर कुमार को तो पिक नहीं कर पाएंगे क्रेडिट के प्रॉब्लम के चलते, तो हरिंदर कुमार को ध्यान रखिए, ग्रैंड लीग में आपको जरूर ट्राई करना है, ठीक है। तो हम यहाँ से नीचे जाएंगे, आपके पास ऑप्शन में यहाँ पर मेरे हिसाब से जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है, यहाँ पर एक प्लेयर थे यहाँ पर यू मुंबा के ही प्लेयर थे, कहाँ गए यहाँ पर गाइज रिंकू एच सी, ठीक है, इनको आप सिंपली यहाँ पर पिक कर लीजिए, जो कि एज अ लेफ्ट कॉर्नर खेले थे, ठीक है। पहला मैच था, डेब्यू था लास्ट मैच में, लेकिन ठीक लगे थे मुझे, तो मैं इनको ले रहा हूँ और कोई ऑप्शन है ही नहीं गाइस। तो ये गाइस आपके लिए स्मॉल लीग का यहाँ पर प्रीव्यू बनता है, ठीक है। ये, ये टीम गाइस लगभग सभी लोग लेकर आएंगे। अगर आपको कुछ यहाँ पर डिफरेंट करना है अपनी टीम में तो गाइस आप एक दो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको थोड़ा आपको रिस्क लेना है तो रेडर्स में ड्रॉप करने का रिस्क आपको नहीं कहूँगा। डिफेंडर में आप क्या कर सकते हैं गाइस, यहाँ पर संदीप नरवाल की जगह पर यहाँ पर ले सकते हैं हरिंदर कुमार को, ठीक है। ये थोड़ा एक रिस्क रहेगा जो कि आप ले सकते हैं, और फिर यहाँ पर जोगिंदर नरवाल को ड्रॉप करके संदीप को ले सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ी गाइज आपके लिए एक रिस्की डिफरेंशियल टीम बनती है स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि काफ़ी लोग सेम टीम लेकर आएंगे जो मैंने आपको पहले बनाकर दिखाई। तो अगर आपको थोड़ा डिफरेंट जाना है तो आप इस टीम के साथ स्मॉल लीग में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर मैं ऑप्शन की बात करूं तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दो ही बेस्ट ऑप्शन है स्मॉल लीग के लिए सेफ, वो है नवीन कुमार एंड यहाँ पर अभिषेक सिंह। उसके अलावा अगर मैं बात करूं ग्रैंड लीग की तो ग्रैंड लीग के लिए फजल अत्राचली काफ़ी कमाल के ऑप्शन रहेंगे, और साथ में गाइज यहाँ पर संदीप नरवाल, ठीक है। तो ये दोनों का ध्यान रखिए, ये दोनों ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए नवीन कुमार एंड अभिषेक सिंह, ठीक है। पहले हम क्या करते हैं, जो पहले हमने सेफ टीम की, की थी हम उसे ही कर लेते हैं, ठीक है, जो कि मेरे हिसाब से अभी के लिए ज़्यादा सेफ रहेगा। आप रिस्क ले सकते हैं, मैंने आपको दिखा दिया है। अगर आपको रिस्क लेना हो स्मॉल लीग में तो आप उस टीम के साथ रिस्क ले सकते हैं। मैं अभी के लिए गाइज यहाँ पर कैप्टनसी नवीन को दे रहा हूँ और वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ अभिषेक सिंह को। आप चाहें तो रिवर्स भी कर सकते हैं, ठीक है गाइज, ये आपके ऊपर है, आपको रिवर्स करना हो तो आप कर सकते हैं गाइज, ठीक है। और ग्रैंड लीग का ध्यान रखिएगा, ग्रैंड लीग में आपको मैंने ऑप्शन दी है फजल अत्राचली एंड संदीप नरवाल, इन दोनों को सीवीसी आपको ट्राई करना है, ठीक है। उसके अलावा एक और मैंने कॉम्बिनेशन आपको बनाकर दिखाया था जो कि थोड़ा एक डिफरेंट था, थोड़ा सा रिस्की था। अगर आपको उस कॉम्बिनेशन के साथ भी जाना है तो मैं एक बार फिर से आपको बना के दिखा देता हूँ। ये कॉम्बिनेशन गाइस हमने किया था जिसमें आप कैप्टन वाइस कैप्टन सेम ही रख सकते हैं, ठीक है। और अगर यहाँ पर हरिंदर कुमार अच्छा परफॉर्म करते हैं तो गाइस ये टीम आपके लिए काफ़ी अच्छी स्मॉल लीग के लिए डिफरेंशियल टीम साबित हो सकती है, ठीक है। तो ये बात का गाइस ध्यान रखिए, ये दो आपके लिए स्मॉल लीग की टीम्स है। पहली टीम थोड़ी रिस्की है, आपको पहली टीम सॉरी सेफ है और दूसरी टीम थोड़ी रिस्की है, तो आपके ऊपर है, आपको जिस टीम के साथ खेलना हो आप खेल सकते हैं गाइस, ठीक है। ये स्मॉल लीग की बात होगी। अब चलिए गाइस मैं आपको ग्रैंड लीग की टिप्स दे देता हूँ। तो गाइस ग्रैंड लीग की टिप्स आपके लिए यही है कि आप दोनों टीम्स के फेवर में कुछ टीम्स क्रिएट करें। जैसे सबसे पहले हम दबंग दिल्ली के फेवर में कुछ टीम्स बनाते हैं, तो यहाँ पर दबंग दिल्ली के फेवर में टीम बनाएंगे तो हम नवीन कुमार को लेंगे, विजय को लेंगे, संदीप नरवाल को लेंगे, जोगिंदर नरवाल को लेंगे, ठीक है। ये चार प्लेयर को हम सबसे पहले लेंगे। उसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पर रेडर्स पे, तो यहाँ पर रेडर्स पर हम लेंगे अभिषेक सिंह को लेंगे, ये मुंबई के काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर हम फजल को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम रिंकू को लेंगे और यहाँ पर गाइस फिर हम जाएंगे दबंग दिल्ली का एक डिफेंडर हमें लेना है, यहाँ पर जीवा को आप ले सकते हैं, ठीक है। जीवा को हम यहाँ पर पिक करेंगे। ये गाइस आपके लिए दबंग दिल्ली के फेवर में टीम बन जाती है, ठीक है। इसमें अगर मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन की बात करूं तो आप नवीन कुमार के साथ में संदीप नरवाल या फिर जोगिंदर नरवाल को दे सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा मैं संदीप नरवाल रिकमेंड करूंगा, आप इस टीम में नवीन के साथ संदीप नरवाल को एज अ सीवीसी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर यहाँ पर दबंग दिल्ली जीतती है तो ये टीम गाइज काफ़ी अच्छा रैंक ला सकती है, ठीक है, ये बात का ध्यान रखिए। इस टीम में गाइज आप चाहें तो वाइस कैप्टनसी जोगिंदर नरवाल को भी कुछ टीम्स में दे सकते हैं, ठीक है, तो ये बात का ध्यान रखिए। ये आपके लिए दबंग दिल्ली के फेवर में टीम बनती है। अब एक गाइस हम मैं आपको यू मुंबा के फेवर में भी टीम बना के दिखा देता हूँ ताकि आपको हेल्प हो जाएगी यहाँ पर यू मुंबा के फेवर में भी टीम बनाने में। यहाँ पर हम अभिषेक सिंह को लेंगे, ठीक है, और डिफेंडर में जाकर फजल को, हरिंदर कुमार को, उसके अलावा रिंकू को यहाँ पर हम पिक करेंगे, ये तीनों को लेंगे। उसके अलावा फिर हम जाएंगे दबंग दिल्ली की तरफ, दबंग दिल्ली की तरफ से हम नवीन कुमार को लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर मैं बात करूँ तो ऑलराउंडर में हम विजय को ले लेते हैं, ठीक है। और गाइस यहाँ पर लास्ट प्लेयर की बात करूँ तो यहाँ पर हम यू मुंबा से किसे पिक करेंगे, यहाँ पर चाहे तो आप एक डिफेंडर भी ले सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर आशीष कुमार के पास हमारे पास क्रेडिट नहीं है उनको लेने का, नहीं तो हम उनको भी पिक कर सकते थे। और यहाँ पर अजीत को भी हम नहीं ले सकते हैं, तो थोड़ा क्रेडिट का गाइज यहाँ पर मैनेज करना पड़ेगा जब आप यू मुंबा के फेवर में यहाँ पर टीम करेंगे तो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं गाइज, अभी के लिए यहाँ पर एक काम कर सकते हैं गाइस, जो मैंने आपको स्मॉल लीग की टीम बना के दी थी जिसमें हमने संदीप को ही पिक किया था, ये मैंने आपको यहाँ पर एक स्मॉल लीग की रिस्की टीम बना के दी थी। ये एक तरीके से गाइस यू मुंबा के फेवर में भी टीम बन सकती है, ठीक है। इसमें आप क्या कर सकते हैं, कैप्टनसी अभिषेक सिंह को और वाइस कैप्टनसी फजल अत्राचली को दे सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए एक कॉम्बिनेशन बन सकता है। और एक गाइस मैं आपको हाईली रिस्की टीम बताऊँ जिसमें गाइस आप क्या कर सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं ड्रॉप करने को नवीन कुमार का, ठीक है। वैसे मैं ये बहुत कम कहूँगा कि आप नवीन को ड्रॉप करें, लेकिन फिर भी गाइस अगर आपको ज़्यादा रिस्क लेना है तो आप ये कर सकते हैं गाइस। उसमें गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पर डिफेंडर में हम तीनों को लेंगे यू मुंबा के, और रेडर्स में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर दबंग दिल्ली से हम दो प्लेयर हम मात्र लेंगे, संदीप और विजय को, ठीक है। और यहाँ पर हम यू मुंबा के क्या करेंगे, सारे डिफेंडर को ले लेंगे, ठीक है गाइस। यहाँ पर हम आशीष कुमार को नहीं ले पाएंगे अनफॉर्चुनेटली, और अजीत को भी नहीं ले, ले पाएंगे, लेकिन गाइस हम क्या करेंगे, संदीप को भी ड्रॉप करेंगे और यहाँ से पिक करेंगे जोगिंदर नरवाल को, और फिर गाइस हम यहाँ पर आशीष कुमार को ले पाएंगे। ये गाइस बहुत ज़्यादा रिस्की टीम है। मान लीजिए बाय चांस अगर नवीन कुमार फ्लॉप हो जाते हैं तो ये टीम बहुत अच्छा रैंक ग्रैंड लीग में ला सकती है, ठीक है। और इसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आप किसे दे सकते हैं, इसमें आप कैप्टनसी दे सकते हैं मे बी फजल अत्राचली को और वाइस कैप्टनसी अभिषेक सिंह को, या फिर आप रिवर्स भी कर सकते हैं। उसके अलावा गाइज आप इसी टीम में सेम टीम को यूज करके कैप्टनसी फजल अत्राचली और वाइस कैप्टनसी हरिंदर कुमार को दे सकते हैं, ठीक है। ये सब कुछ गाइज आप यहाँ पर, ये बहुत ज़्यादा हाईली रिस्की टीम है तो ये मैं ज़्यादा आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ज़्यादा इस टीम के साथ खेलें। फिर भी अगर आप एक आध कॉन्टेस्ट खेल लेते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम गाइज आपको नहीं होनी चाहिए, क्योंकि गाइज ये बहुत ज़्यादा रिस्की टीम है। अगर नवीन चल जाते हैं तो ये टीम गाइज कुछ भी नहीं करेगी, लेकिन बाई चांस अगर नवीन फ्लॉप होते हैं तो फिर ये टीम गाइज बहुत अच्छा कर सकती है, ठीक है।
तो ये गाइस मैंने ग्रैंड लीग के भी आपको काफ़ी सारे टीम्स बना के अच्छी टिप्स दे दी है। आप इसी प्रकार की टीम बनाइएगा, दोनों टीम इक्वल बैलेंस है। मैं आपको कहूँगा दोनों टीम्स के फेवर में आप टीम बनाइए, आप मेरे हिसाब से बहुत अच्छी रैंक ला सकते हैं, ठीक है। मैंने आपकी हेल्प करने के लिए यहाँ पर अलग अलग कॉम्बिनेशन भी बनाकर दिखा दिए हैं। आशा करूँगा गाइस आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिली होगी हेल्प मिली होगी और आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।